मेरे प्रिय आत्मन, सहज योग में आज गुरु अर्जुन देव जी का एक शब्द लेने जा रहे हैं। गुरु अर्जुन देव जी का जन्म पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में हुआ और धर्म की रक्षा के लिए सोलह सौ छह ईस्वी में उन्होंने अपने प्राणों की आहुति दे दी। कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी, मिठ बोलणा जी हर सजन सुवामी मोरा। लोग सवाल पूछते हैं कि जब परमात्मा घट-घट में है, हमारे भीतर बैठा है, तो फिर मनुष्य गलत रास्ते पर क्यों जाता है? उसी का जवाब दे रहे हैं कि मिठ बोलणा जी हरि सजन स्वामी मोरा। मेरा जो गोविंद है, मेरा जो प्रियतम है, वो बहुत ही सज्जन है, बहुत ही मीठा बोलता है। मिठ बोलणा जी हरि सजन स्वामी मोरा। इसलिए हमारे भीतर बैठा हमें चेताता है, हमें समझाता है, हमें बताता है, हमें रास्ता दिखलाता है, लेकिन इतने मीठे तरीके से बोलता है कि उसकी मीठी आवाज़ हम सुन नहीं पाते हैं। कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी, हूँ संभल थकी जी वह कदै न बोले कौरा। वो कभी कड़वा नहीं बोलता। मैंने बहुत बार सावधानी से उसको सुना है, लेकिन कभी भी वो कड़वा नहीं बोलता है। वो कभी मना नहीं करता है, बल्कि उसके शब्दकोश में नहीं शब्द नहीं है। और इसीलिए प्रार्थना करने का तरीका तुम्हारा अगर सही नहीं हो तो वो उत्तर दे भी तो कैसे दे। जैसे तुम कहते हो कि हमें व्यापार में घाटा नहीं लगे, अब नहीं शब्द वो नहीं सुनता है, वो सुनेगा मुझे व्यापार में घाटा लगे। तुम प्रार्थना करते हो कि मुझे असफलता नहीं मिले, वह सुनता है मुझे असफलता मिले, वो नहीं शब्द सुनता ही नहीं है। इसलिए हमारी प्रार्थनाओं के गलत उत्तर आ जाते हैं, क्योंकि प्रार्थनाएं हमारी गलत हैं, हम गलत तरीके से प्रार्थना करते हैं। तुम प्रार्थना करते हो मैं बीमार नहीं पड़ूं, और वह नहीं शब्द सुनता नहीं है, वो सुन लेता है मैं बीमार पड़ूं। इस बात को अगर ठीक से समझ लो तो प्रार्थना तुम्हारी सही हो जाएगी, और प्रार्थना सही हो जाएगी तब वो कहीं और थोड़े है, घट में बैठा तुम्हारी हर प्रार्थना को सुन रहा है। हूँ संभल थकी जी वो कदै न बोले कौरा, कभी भी वो कड़वा बोलता नहीं, बल्कि उसके शब्दकोश में नहीं शब्द है ही नहीं। कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी, कौड़ा बोल न जाने पूरन भगवान। एक अद्भुत बात, एक अद्भुत रहस्य खोल रहे हैं यहाँ पर। कहते हैं कि वो पूरा परमेश्वर है, वो पूरा भगवान है, इसलिए कड़वा बोलना वो जानता नहीं।
इसीलिए कड़वा बोलने का काम गुरु के जिम्मे उसने सौंप दिया है। जो पूरा गुरु है वो कड़वा बोलता है, लेकिन पूरा परमेश्वर कड़वा नहीं बोलता है। गुरु का ये काम है। अगर तुम गलत रास्ते पर जा रहे हो तो गुरु कहेगा कि ये रास्ता तुमने गलत चुना है, ऐसा मत करो। कबीर साहब कहते हैं कि गुरु कुम्हार शिष्य कुंभ है और लखी लखी काढ़े खोट और भीतर देत सहार है बाहर बाहर चोट। गुरु बाहर बाहर चोट देता है, भीतर से सहारा देता है, लेकिन परमात्मा तुम्हें चोट नहीं देगा, वो पूरा परमेश्वर है। इसलिए जब वो पूरा गुरु के रूप में होता है उस समय तुम्हें मना करता है और कभी डांटता भी है, रोष भी दिखलाता है। कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी, कौड़ा बोल न जाने पूरन भगवाने और अवगुण को न चितारे। गुरु तुम्हारे अवगुण को देखता है और मना भी करता है, लेकिन परमात्मा तुम्हारे अवगुण को नहीं देखता है। इसलिए बिहार के दरिया साहब कहते हैं, जीव के गुण अवगुण जन खोजिए ऐसी रहनी न आई। हे गोविंद, मेरे गुण अवगुण को आप मत देखो। अब भक्तों ने इतनी प्रार्थनाएं की हैं, परमात्मा ने भक्तों के अवगुण को देखना ही बंद कर दिया है। कहते हैं कि जीव के गुण अवगुण जन खोजिए ऐसी रहनी न आई। मुझे ऐसा रहना नहीं आता है कि मुझसे कोई दोष न हो जाए, मुझसे कोई गलती न हो जाए। और उठत बैठत नाम तुम्हारा सरन सरन गोहराई। हम तो उठते बैठते हमेशा तुम्हारा नाम लेते हैं, तुम्हारे नाम का सुमिरन करते हुए जीते हैं। फिर भी अगर हमसे कुछ गलती हो जाए तो उस गलती को तुम माफ़ कर दो, उस गलती को मत देखो। कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी, पतित पावन हरि बरद सदाए। गोविंद कैसा है? वो पतित पावन है। कितने भी हमसे पाप हो जाएं, कितने भी हम गिर जाएं, लेकिन हमारा बाह पकड़ करके वो संभाल लेता है। और बरद वो सदा वरदायक है, सदा वर देने वाला है। जिसके लिए मलूक दास कहते हैं, अब तेरी शरण आयो राम, जबै सुनिया साध के मुख पतित पावन नाम। कहते हैं मैं तुम्हारी शरण में आ गया हूँ और मैंने संतों से सुना है कि तू पतित पावन है, और अगर मैं पतित हूँ, मुझ में अगर अवगुण है, तो फिर तुम ही मुझे संभालोगे, तुम ही मेरी बाँह पकड़ोगे, तुम तो पतित पावन हो। कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी, पतित पावन हरि बरद सदाए, एक तिल नहीं भन्ने घाले। कहते हैं कि किसी के किए को रत्ती भर भी नहीं भूलता है। तुम जो भी करते हो और कहीं अलग से वो रिकॉर्ड नहीं कर रहा है, वो तो तुम्हारे भीतर ही बैठा है। तुम्हारे बायो टेप में तुम्हारे हर कृत्य के, हर भाव का, हर विचार की रिकॉर्डिंग चल रही है।
और वह रिकॉर्डिंग तुम्हारी महाजीवन यात्रा के साथ चलती है। इसलिए महाजीवन प्रज्ञा में जब तुम आते हो यहाँ पर Oshodhara में, तो अपने पिछले कई जन्मों को देखते हो। कैसे देखते हो? क्योंकि उन सब की यादें तुम्हारे बायोटेप में, तुम्हारे सबकॉन्शियस में मौजूद है। और परमात्मा हर चीज़ वो तुम्हारा साक्षी है और हर चीज़ वो तुम्हारी ही याद बन करके वो तुम्हारे भीतर संजो देता है। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, अवगुण मेरे बाप जी बख्शो गरीब निवाज। तुम मेरे पिता हो हे गोविंद, तुम गरीब निवाज हो, गरीबों की रक्षा करने वाले हो, इसलिए मेरे जितने अवगुण हैं उनको तुम क्षमा कर दो। जो मैं पूत कपूत हूँ तो पिता को लाज। अगर मैं कुपुत्र भी हूँ तब भी अब तुम मेरे पिता हो, अगर मेरी बदनामी होगी, मेरी शिकायत होगी, तो तुम्हारी ही तो शिकायत होगी ना कि देखो गोविंद का लड़का और कितना दुष्ट हो गया है। इसलिए मेरी तो छोड़ो, अपनी लाज की रक्षा के लिए तो तुम, अपने यश की रक्षा के लिए तो तुम मेरी रक्षा करोगे, मेरा भला करोगे। कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी, घट घट वासी सरब निवासी। वो सबके घट में बैठा है, भीतर ही बैठा है। तुम्हारा जो निराकार है, तुम्हारा जो अभ्यंतर है, उसी में परमात्मा आत्मा के रूप में विराजमान है। जिसके लिए संत नामदेव कहते हैं, कहत नामदेव हरि की रचना और देखो हृदय विचारी। गोविंद की इस रचना को तुम अपने हृदय में, अपने निराकार, जब संत कहता है हृदय, तो याद रखना वो तुम्हारे निराकार की बात कर रहा है, तुम्हारे अभ्यंतर की बात कर रहा है। कहते हैं कि उस निराकार में जाकर के जानो इस बात को, घट घट अंतर सरब निरंतर केवल एक मुरारी। सबके भीतर बैठा है। और एक बात और याद रखो, वो निरंतर बैठा हुआ है। और घट घट अंतर सरब निरंतर, तुम्हारे ही घट में नहीं बैठा है, सबके घट के भीतर बैठा है। और ऐसा भी मत समझना कि दो घट के भीतर जो अंतराल है वहाँ परमात्मा नहीं है, वो इस स्पेस में भी परमात्मा है। वो सहज के रूप में, कॉस्मिक मैट्रिक्स के रूप में पूरे आकाश में विद्यमान है। कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी, घट घट वासी और सरब निवासी और नेरे ही ते नेरा। वो नज़दीक से नज़दीक है, बल्कि उसको नज़दीक और दूर कहना भी गलत है। क्यों? नज़दीक कहने से भी थोड़ी दूरी हो जाती है, लेकिन दूरी तो है ही नहीं, फासला तो है ही नहीं। वह तो तुम्हारा अंतरतम है, वह तो तुम्हारा कोर है, वह तो तुम्हारा केंद्र है, वह तो तुम्हारा बीइंग है, वही तुम्हारा होना है। जिसके लिए गुरु अर्जुन देव जी अन्यत्र कहते हैं, देहु संदेशरो कहियो प्रिय कहियो। लोग पूछते हैं कि कहाँ है परमात्मा, कितनी दूर है। उसी का जवाब दे रहे हैं कि अलग अलग लोग अलग अलग ढंग से इस बात को कहते हैं। और गुरु अर्जुन देव जी कहते हैं कि ऐ संतों, मुझे बताओ कि परमात्मा कहाँ है और कैसा है। देहु संदेशरो कहियो प्रिय कहियो, मुझे संदेशा दो। विषम भई मैं बहुविधि सुनते, काहू सुहागिन सहियो। मैं तो विस्मित हो गया। ऐ सुहागिन संतों, मुझे बताओ कि कैसा है परमात्मा। को कहतो सब बाहर बाहर, को कहतो सब महियो। कोई कहता है कि वो बाहर है, कोई कहता है वो सबके भीतर है। बरन नदी से चिन्ह न लखिए, सुहागिन सत्य बुझाइयो। कोई कहता है कि उसका कोई रंग नहीं है, कोई वर्ण नहीं है, कोई चिन्ह नहीं है। तो ऐ सुहागन संतों, मुझे सच सच बताओ कि जब कुछ है ही नहीं तो हम कैसे जानेंगे कि वो कैसा है। सरब निवासी, अब देखो संत जवाब देते हैं गुरु अर्जुन देव जी को, क्या देते हैं? सरब निवासी घट घट वासी, लेप नहीं अल्पायु। वो सबके भीतर बैठा है लेकिन वो निरंजन है, उस पर तुम्हारे मन का कोई लेप चढ़ता नहीं। और नानक कहत सुनहुरे लोगा, संत रसन को बसहियो। नानक देव जी कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी के माध्यम से कि वो संतों की जिह्वा पर विद्यमान है, वो संतों के उपदेश से जाना जा सकता है। कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी, नानक दास सदा शरणागति। नानक देव जी कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी के माध्यम से कि मैं सदा तुम्हारी शरणागति हूँ। और ये धर्म का शिखर आ जाता है। ये शरणागत भाव ये तुम्हें धर्म के शिखर पर पहुंचा देता है। कैसे शरणागत भाव आएगा तुम्हारे भीतर? तीन चरणों में आएगा। पहला, कृष्ण कहते हैं कर्म, विकर्म, अकर्म। कर्म क्या है? कर्मण्येवाधिकारस्ते मां फलेषु कदाचन। हे गोविंद, हम कर्म कर रहे हैं लेकिन फल देने का अधिकार तुम्हारा है, कभी अनुकूल कभी प्रतिकूल, हम दोनों को तुम्हारा उपहार मानकर स्वीकार कर लेंगे। इसके आगे का चरण विकर्म है, जो तुम करहु सोई भल हमरे। अब क्या अनुकूल और क्या प्रतिकूल, जो तुम करोगे, तुम्हें पता है हमारे लिए क्या श्रेष्ठ है, जो तुम करोगे वही हमारे लिए अनुकूल है। और तीसरा चरण जिसकी बात गुरु अर्जुन देव जी ने अन्यत्र कहा है कि सोई कराई जो तुद भावे, आ मोहि सियाणप कछु न आए। जो तुम करो गोविंद वही तुम ही करते ही हो, भले और बुरे का अब सवाल नहीं है। करने वाले जब तक हम थे तब तक अनुकूल और प्रतिकूल तुम फल तुम्हारा देते थे, उसका ख्याल था। अब तुम ही करने वाले भी हो, तुम ही कराने वाले भी हो। और ये शरणागत भाव यहाँ शिखर छू लेता है। सोई कराई जो तुद भावे, मोहि सियाणप कछु न आवे। हम बारक तौ शरणाई, हम बच्चे हैं और तेरी शरण में है, जैसे बच्चे माता पिता की शरण में होते हैं। यहाँ शरणागत भाव शिखर छू लेता है।
कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी, नानक दास सदा शरणागति हरि अमृत सजन मेरा। गोविंद कैसा है? वह अमृत है, वह सज्जन है और गोविंद सदा वरदायक है, जिसके लिए गुरु अर्जुन देव जी अन्यत्र कहते हैं, अमृत वाणी हर हर तेरी सुन सुन होए परम गति मेरी। यह जो तुम्हारा ओंकार है, यह अमृत वाणी है, इसको सुनता हूँ और मस्त रहता हूँ और फिर ठहर जाता हूँ और मेरी परम गति हो जाती है। परम गति का अर्थ है अब गति शून्य हो गई, जहाँ एब्सोल्यूट मूवमेंट, इसी का नाम समाधि है। तुम भी किसी कामिल मुर्शिद से जुड़ो, उसे नाम का रहस्य उसके द्वारा जानो और नाम का सुमिरन करते करते नाम की समाधि में चले जाओ, जहाँ परम गति हो जाती है, समाधि घटित हो जाती है। यही सहज योग है। हरि ओम तत्सत।
Knowledge.